Hello friends, welcome back to my channel. I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आइए आज के इस वीडियो में बनाते हैं एक arbi ki sabzi जो कि बहुत ही जल्दी बनके तैयार हो जाती है। ये ड्राई बनती है और बहुत ही चटपटी बनती है। रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। रेसिपी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल बटन ज़रूर प्रेस करें आगे आने वाली अपडेट्स के लिए। रेसिपी आपको कैसी लग रही है प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। तो आइए बिना देरी के रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम ले रहे हैं यहाँ पे 250 ग्राम arbi, जिसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। और सेकंड स्टेप में हमें सबसे पहले arbi को उबालना है। यहाँ पर मैंने कुकर लिया है, arbi को अच्छे से धो के डाल लिया है और हम सिर्फ आधा कप पानी यहाँ पे यूज़ करें, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे arbi में, नहीं तो arbi चिपचिपी हो जाएगी। और लगभग दो से तीन विसल आने तक हमें इसे अच्छे से उबाल लेना है। और यहाँ पे देखिए, तीन विसल के बाद हमारी arbi उबल कर तैयार हो गई है और कम पानी की वजह से हमारी arbi बिल्कुल भी यहाँ पर चिपचिपी नहीं हुई है। और तो आइए सबसे पहले हम arbi को यहाँ पर छील लेते हैं। इस तरह से धीरे धीरे करके हम जो हमारी सारी arbi है उनको अच्छे से छिलका उतार लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर हमेशा पानी कम यूज़ करें आप जब भी arbi को उबाल रहे हैं। देखिए हमारी arbi इस तरह से छिलकर तैयार है और आप गोल गोल टुकड़ों में arbi को काट सकते हैं और जो शेप है छोटा बड़ा आप कर सकते हैं। ये देखिए हमारी arbi गोल टुकड़ों में तैयार है। यहाँ पर पैन में मैंने तेल गरम कर लिया है, तीन से चार बड़े चम्मच। यहाँ पे मैंने डाला एक छोटा चम्मच जीरा। जीरे को अच्छे से चटकने देंगे, क्विक मिक्स दे रहे हैं यहाँ पर। अब डाल रही हैं एक सूखी लाल मिर्च। अब डाल रहे हैं दो से तीन चुटकी हींग। arbi जैसी सब्जी हम जब भी बनाते हैं थोड़ा हींग ज़रूर यूज़ करें। यहाँ पे डाल रहे हैं कुछ दाने मेथी के और यहाँ पे मैंने डाला है वन फोर टीस्पून अजवाइन। डालने के बाद यहाँ पर जो हमने मिक्सचर डाला है अच्छे से यहाँ पर इसे मिक्स कर दीजिए। क्विक मिक्स कर दिया है हमने यहाँ पर। बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। और अब हम डाल रहे हैं एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। आप जब हल्दी पाउडर डाल रहे हैं यहाँ पर फ्लेम को बिल्कुल कम कर दीजिए जिससे आपकी हल्दी ना जले और इस तरह से डाल दीजिए। अब हम डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर। डालने के बाद क्विक मिक्स कर देंगे, बहुत अच्छी खुशबू आने लगी है। और अब हम डाल रहे हैं यहाँ पर हमारी हल्दी। इस तरह से पहले हल्दी और धनिया डाल देने से बहुत अच्छा स्वाद आता है क्योंकि मसाला बहुत अच्छे से कुक हो जाता है। और इस तरह से arbi को डाल के आप अच्छा सा इसे जल्दी से मिक्स कर देंगे। ये रेसिपी ड्राई बनती है, बिना प्याज लहसुन के बनती है। आप कहीं ट्रैवल पर जा रहे हैं तो इसे कैरी कर सकते हैं पूरी या पराठे के साथ और ये खाने में बहुत अच्छी लगती है। इस तरह से देखिए मैंने arbi को यहाँ पे डाल के थोड़ा सा चला लिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। इस रेसिपी को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए आप एक से दो चम्मच बेसन का भी यूज़ कर सकते हैं। बेसन को आप रोस्ट करके यहाँ पे डाल सकते हैं। इस टाइम जब हम भून रहे हैं तो सब्जी और भी ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब डाल रहे हैं स्वाद अनुसार लाल मिर्च पाउडर।
ये डाला है मैंने आधा चम्मच अमचूर पाउडर और अमचूर पाउडर डालने के बाद यहाँ पे डाल रहे हैं स्वाद अनुसार नमक। और अरबी को बहुत अच्छे से यहाँ पर भूनना है हमें, हल्का सा कलर चेंज होने तक। दोनों साइड जब थोड़ा सा गोल्डन कलर आ जाए उतना भून लीजिए। जितना आप इसे ड्राई बनाएंगे सब्जी को आप उतनी देर अच्छे से रख सकते हैं। पूरी या पराठे के साथ खाने के लिए बेस्ट सब्जी है। थोड़ा सा पानी मैं यूज़ कर रही हूँ, ज़्यादा नहीं, जिससे कि जो हमने मसाले डाले हैं अच्छे से बाइंड हो जाएंगे, अच्छे से मिक्स हो जाएंगे अरबी के साथ। बहुत कम पानी मैंने यहाँ पे डाला है। डाल के एक क्विक मिक्स दे देंगे अरबी को और इस पानी को अच्छे से हमें यहाँ पे सुखा लेना है। ढक के रखेंगे दो से तीन मिनट, जब तक कि सारा पानी अच्छे से सूख जाता है। देख सकते हैं दो से तीन मिनट के बाद अरबी बहुत अच्छे से भुन गई है, पानी पूरा अच्छे से सूख गया है और हमारी अरबी का में से बहुत अच्छी एक खुशबू भी आ रही है। ये देखिए अरबी हमारी यहाँ पर बन गई है। अब हम रेसिपी को फिनिश कर रहे हैं कुछ धनिया पत्ता के साथ और ये रेसिपी बनकर तैयार है। इसे आप पूरी या गरम-गरम पराठे के साथ बना के सर्व कर सकते हैं। नाश्ते में या कहीं ट्रैवल में जा रहे हैं तो लेके जाइए। सब्ज़ी खाने में बहुत मज़ेदार लगती है और बहुत क्विक बन जाती है। दस से पंद्रह मिनट रेसिपी को तैयार होने में लगती है। रेसिपी आपको कैसी लगती है प्लीज़ उसे ज़रूर शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। बेल बटन ज़रूर प्रेस करें आगे आने वाली वीडियोस के लिए। और ये देखिए हमारी झटपट मसालेदार चटाकेदार अरबी बनकर तैयार। रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइए।